बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to cooking Pearls. आज हम बना रहे हैं आलू के पराठे लच्छे वाले। ये बिल्कुल New recipe है और आपने अभी तक कहीं पे भी ये रेसिपी नहीं देखी होगी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी न्यू न्यू रेसिपीज़ की वीडियोस आपको फ़ौरन मिल जाएँ। तो चलिए रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने आलू लिए हैं चार अदद, इनको हमने बॉईल कर लिया है और अब हमें इन्हें मैश करना है। तो हम इनको मैश करने के लिए यहाँ पे कद्दूकश यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें ये बहुत अच्छे से मैश चाहिए, बिल्कुल भी आलू के पीसेस नहीं होने चाहिए। तो हमने यहाँ पे मैश कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छी तरह मैश हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून साबुत धनिया, ये रोस्टेड और क्रश्ड है। टू टेबल स्पून हम हरा धनिया शामिल करेंगे। दो कप हम यहाँ पे सफ़ेद आटा इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें ऐड होगा नमक डेढ़ टीस्पून और लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून। नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड करिएगा। अब हम पहले सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरह इस तरह मिक्स करेंगे। जब ये अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा तो अब हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल करेंगे और सॉफ्ट आटा गूंद लेंगे। बेसिकली यहाँ पे चार से पाँच टेबल स्पून यहाँ पानी यूज़ हुआ है और पाँच टेबल स्पून पानी के साथ बहुत अच्छा सा आटा गूंद गया है। यहाँ पे आपको दो चीज़ों का ख्याल रखना है। नंबर वन कि आपको इसको छः से सात मिनट तक गूंदना है, ये बहुत अच्छा आपको गूंदना है। और नंबर सेकंड पॉइंट ये है कि इसको आपको गूंदने के बाद पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखना है। पंद्रह मिनट के बाद इसके आप पेड़े बना लें और पेड़े बनाने के बाद अब हम एक पेड़ा लेंगे और इसको बहुत बारीक सा बेल लेंगे। आलू हमने इसीलिए इतने अच्छे मैश किए थे कि अगर उसमें ज़रा से भी पीसेस बाकी होते तो यहाँ पे अब हमें बेलने में मुश्किल आती, वो पीसेस आते। तो अब आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये आटा गुना हुआ है। अब हम इस पर एक टेबल स्पून ऑयल को स्प्रेड कर देंगे। थोड़ा सा सफ़ेद आटा हम ऊपर से छिड़क लेंगे। अब हम इसके बारीक बारीक से स्ट्रिप्स करके काट लेंगे। स्ट्रिप्स काटने के लिए आप यहाँ पे नाइफ़ भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे आप पिज़्ज़ा कटर भी यूज़ कर सकते हैं। I suggest कि आप पिज़्ज़ा कटर यूज़ करें क्योंकि ये बहुत आसानी से स्ट्रिप को कट करता है और इसमें टाइम भी काफ़ी कम लगता है। यहाँ पे इस तरह आप बारीक बारीक स्ट्रिप्स काट लीजिए। अब हम एक तरफ से पराठे की तरह इसको हम रोल करेंगे।
रोल करने के बाद अब हम इसको ट्विस्ट करेंगे और फिर इसका हम पेड़ा बना लेंगे। बिल्कुल इसी तरह हम सारे पेड़े तैयार कर लेंगे और इनको साइड पे रखते जाएंगे। इस रेसिपी में आपके चार से पाँच पराठे बहुत आराम से बन जाएंगे। इस तरह ही हमें सारे पेड़े बना के तैयार करने हैं और पेड़े बनाने के बाद आप एटलीस्ट इनको 10 मिनट के लिए रेस्ट ज़रूर दें ताकि जो हमारे लच्छे हैं वो अच्छी तरह फॉर्म हो जाएं। क्योंकि अगर आपने इनको फ़ौरन ही इस तरह रोल करके पेड़े बना के आपने बेला तो आपके लच्छे इतने अच्छे फॉर्म नहीं होंगे। तो ये छोटी छोटी सी बेसिक टिप्स होती हैं जिनको फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है अगर आपको लच्छे वाले ज़बरदस्त पराठे बनाने हैं। दस मिनट के बाद अब हम इनको रोल करेंगे। रोल करने के भी दो मेथड हैं। नंबर वन तो यही कि आप अपने काउंटर को और अपने हाथ को ऑयल से ग्रीस करें और इस तरह आप इसको एक्सपेंड कर लें। और दूसरा तरीका ये है कि आप सिंपल बेलन से भी इसको बेल सकते हैं, लेकिन बेलन से बेलने बेलते वक्त ये ख्याल रखें कि बहुत सख्त हाथ से आप इसको ना बेलें ताकि आपके लच्छे इसके अंदर जो हैं वो ख़राब ना हों। अब हमने यहाँ पे तवा गरम कर लिया था। अब हम इनको सिंपल पराठे की तरह सेकेंगे। पहले हम दोनों साइड से अच्छी तरह इनको सेकेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे टू टेबल स्पून ऑयल यूज़ कर रहे हैं। मीडियम फ्लेम पे हमें इसको तलना है और इतनी देर तलना है कि इस पर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। ये बिल्कुल New recipe है और आप यकीन करें ये खाने में बहुत मज़ेदार होती है। आप इसको हरी चटनी के साथ इंजॉय कीजिए, इमली की चटनी के साथ इंजॉय कीजिए। चटनी की रेसिपीज़ भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगी। अब इनके लच्छे दिखाने के लिए आप इस तरह साइड से इनको किसी भी चीज़ से टैप करिए। और आप अब आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे माशाल्लाह से इसके अंदर लच्छे बने हुए हैं। प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपके घर में सबको बहुत पसंद आएंगे। हमें Instagram पे फॉलो कीजिए, अपना फ़ीडबैक हमें ज़रूर दिया कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।